नमस्ते दोस्तों, प्रस्तुत है रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा रचित उपन्यास बहुरानी का नौवां भाग। दोस्तों, इस उपन्यास के सारे भागों को सुनने के लिए मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बहुरानी के playlist के लिंक को क्लिक करें। वहां जाकर आप इसके सारे भागों को सुन सकते हैं। तो आइए कहानी का आनंद लें। रामचंद्र राय का ख्याल है कि विभा केवल प्रतापादित्य के निषेध और उदयादित्य की मंत्रणा के कारण ही चंद्रद्वीप नहीं आई। यह विचार भी उनके मन में उठता है कि शायद वह अपनी इच्छा से ही नहीं आई हो, परंतु वे इसे तत्काल दबा देते हैं क्योंकि यह विचार उनके आत्मगौरव को चोट पहुंचाता है। अंत में उन्होंने सोचा कि प्रतापादित्य मेरा अपमान करते हैं तो मैं भी क्यों ना उनको अपमानित करने के लिए उन्हें कोई ऐसा पत्र लिख दूं कि तुम अपनी लड़की को चंद्रद्वीप कभी न भेजना, मैंने उसे सदा के लिए छोड़ दिया है। काफ़ी सोच विचार के बाद उन्होंने हिम्मत करके ऐसा पत्र लिख ही डाला। तब राम मोहन को बुलाकर बोले, जाओ इस पत्र को लेकर यशोहर पहुंचा आओ। राम मोहन ने हाथ जोड़कर कहा, नहीं महाराज, यह काम मुझसे नहीं बनेगा। हाँ, यदि आप रानी माँ को फिर से लिवाने के लिए मुझे भेजना चाहें तो मैं एक बार और जा सकता हूँ, लेकिन यह चिट्ठी लेकर तो हरगिज नहीं जाऊँगा। तब रामचंद्र राय ने बिना कुछ कहे बूढ़े नयनचंद के हाथ वह पत्र यशोहर भेज दिया। नयनचंद बड़ा ही डरपोक आदमी था। प्रतापादित्य के हाथ में पत्र देने का उसे साहस न हुआ। चुपचाप जाकर रानी के हाथ में उसने पत्र थमा दिया। रानी की हालत वैसे भी अच्छी नहीं थी। विभा के दुख और उदयादित्य के कारावास के कारण उनका मन उखड़ा उखड़ा सा रहता था। वे प्रायः छिप छिप कर रोती ही रहती थी। यह पत्र पाकर तो उनके हाथों के तोते ही उड़ गए। बेचारी बड़े धर्म संकट में पड़ गई। विभा से कहा तो वह बचेगी नहीं, पति से कहा तो अनर्थ ही हो जाएगा। फिर अंत में रोती हुई महाराज के निकट पहुंची और बोली, महाराज, विभा के संबंध में कुछ न कुछ करना ही होगा। प्रतापादित्य ने पूछा, क्यों, क्या हुआ? रानी बोली, नहीं हुआ तो कुछ भी नहीं है, लेकिन उसे ससुराल तो भेजना ही होगा ना। प्रतापादित्य ने कहा, सो तो समझ गया, लेकिन इतने दिनों बाद आज सहसा ऐसी क्या बात हो गई? रानी घबरा उठी और डरे हुए स्वर में बोली, मैं कब कहती हूँ कि कुछ हुआ है, लेकिन मान लीजिए कि कुछ हो जाए। प्रतापादित्य ने झुंझला कर कहा, और क्या होगा? रानी, मान लीजिए कि जमाई विभा को सदा के लिए छोड़ दे।
यह कहते कहते रानी रो पड़ी। प्रतापादित्य ने कहा, तब उसकी उचित व्यवस्था की जाएगी। रानी ने रोकर कहा, महाराज मैं आपके पांवों पड़ती हूँ, मेरी इतनी सी बात रख लीजिए, जरा विभा के बारे में भी तो सोचिए, उसका क्या होगा। उदय को, मेरे लाल को आपने साधारण अपराधियों की भांति कैद खाने में डाल दिया है। उस बेचारे ने तो किसी का कोई अपराध नहीं किया। वह न कुछ समझता है न बूझता है। अबूझ है मेरा लाल, राजकाज नहीं सीखा, शासन करना नहीं जानता, उसमें उस बेचारे का क्या दोष है? भगवान ने जैसा बना दिया वैसा ही तो है। प्रतापादित्य ने झुंझला कर कहा, यह सब कुछ सुनते सुनते तो मेरे कान पक गए, जो कहने आई थी वही कहो ना अब। रानी ने कपाल ठोक कर कहा, कहूँ क्या, मेरा जला भाग्य। एक बार विभा के मुंह की ओर तो देखो, वह किसी से कुछ भी नहीं कहती, दिन ब दिन घुलती जाती है। उसका कुछ उपाय करो, नहीं तो वह जी नहीं सकेगी। प्रतापादित्य और भी झुंझला उठे। यह देखकर रानी वहां से चुपचाप चली गई। जब सीताराम ने सुना कि उदयादित्य बंदीगृह में डाल दिए गए हैं तो उसने खुद हाथ पांव पटके, रुक्मिणी के यहाँ पहुंचा और जो मुंह में आया बक चला, यहाँ तक कि मारने पीटने पर भी आमादा हो गया। सीताराम बोला, सत्यानाशी, मैं तेरा घर फूंक दूंगा, तेरी मड़ैया में उल्लू छोड़ दूंगा और तेरा खून पी जाऊंगा। तू जानती नहीं, मेरा नाम सीताराम है। मैं आज ही रायगढ़ जा रहा हूँ, वहां से लौट तो आऊं, फिर तेरी काली थूथनी इसी पत्थर के ऊपर रगड़ दूंगा और जब तक तेरे थोबड़े पर चूना और कालीख पोत कर शहर से बाहर न कराऊं, पानी तक नहीं पीऊंगा। पहले तो रुक्मिणी सीताराम की जलीकटी सुनती रही, फिर वह भी आग बबूला हो गई, लेकिन सीताराम पहले ही वहां से जा चुका था। जब उसका क्रोध कुछ शांत हुआ तो वह अकेले बड़बड़ाने लगी, अच्छा, जैसे युवराज मेरे कुछ है ही नहीं, उन पर विपत्ति पड़ी तो तुझे क्यों दर्द हुआ और मुझे कुछ ना हुआ? कल मुहे तू क्या जाने कि वे मेरे क्या हैं और मैं ही उनका भला बुरा सब कुछ कर सकती हूँ। मेरे युवराज को कैद से छुड़वाने वाला तू कौन होता है? देखती हूँ कैसे छुड़वाता है। सीताराम उसी दिन रायगढ़ चला गया। शाम के समय बसंत राय रायगढ़ के महल के बरामदे में बैठे थे। सीताराम ने महाराज की जय हो कहकर प्रवेश किया और प्रणाम करके खड़ा हो गया। बसंत राय चौंक पड़े। सीताराम को पहचानते हुए उसके समीप आकर कंधे पर हाथ रख दिया और बोले, आओ सीताराम आओ, अच्छे तो हो? भैया कैसे हैं? बिटिया कैसी है? सब कुशल तो है ना? सीताराम ने कहा, सब बतलाता हूँ महाराज। उसने एक एक करके युवराज के बंदी बनाए जाने का पूरा हाल कह सुनाया, परंतु वह कारण नहीं बतलाया जिसके लिए उन्हें कारागार में बंद किया गया था। यह सब सुना तो बसंत राय के सिर पर जैसे आसमान टूट पड़ा। सीताराम की ओर देखते हुए केवल इतना ही कह सके, हैं?
सीताराम ने कहा, जी हाँ महाराज। थोड़ी देर चुप रहने के बाद बसंत राय बोले, सीताराम। जी महाराज। इस समय भैया कहाँ हैं? जी उसी कारागार में है। थोड़ी देर तक चुप रहने के बाद बसंत राय सीताराम का हाथ पकड़कर बोले, सीताराम। जी महाराज। भैया इस समय वहां क्या कर रहे हैं? करेंगे क्या, वहीं कैद खाने में ही है। क्या उन्हें बिल्कुल बंद रखा गया है? जी हाँ महाराज। क्या उन्हें बाहर निकलने ही नहीं देते? जी नहीं। क्या वे अकेले कारागार में पड़े रहते हैं? असल में बसंत राय ये सब प्रश्न किसी व्यक्ति विशेष से नहीं, स्वयं अपने आप से ही पूछ रहे थे। सहसा बसंत राय कह उठे, भैया तुम मेरे पास कैसे चले आए? तुम्हें किसी ने पहचाना नहीं? दूसरे ही दिन बसंत राय यशोहर के लिए चल पड़े। वहां पहुंचकर सीधे अंतःपुर में गए। विभा उन्हें सहसा आया देखकर स्तब्धित हो उठी। वह न कुछ बोल सकी और न ही कुछ कर सकी। थोड़ी देर यूं ही विस्मित खड़ी रही। फिर उनके पांवों पर पड़कर प्रणाम किया और उनकी चरण धूलि माथे से लगाई। बसंत राय ने एकाएक उसके चेहरे की ओर देखते हुए पूछा, विभा बेटी, इस घर में क्या कोई भी नहीं है? विभा ने रोते हुए कहा, नहीं दादा साहब, कोई नहीं है। बसंत राय विभा का हाथ पकड़े बड़ी देर तक चुपचाप खड़े रहे। फिर प्रतापादित्य के समीप जाकर प्रार्थना के स्वर में बोले, बेटा प्रताप, उदय को इतना कष्ट क्यों दे रहे हो? उसने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? यदि वह तुम्हें अच्छा न लगता हो, यदि तुम्हें उससे कोई शिकायत हो तो उसे मेरे पास क्यों नहीं भेज देते? मैं उसे यहाँ कभी नहीं आने दूंगा। प्रतापादित्य बड़े धैर्य के साथ बसंत राय का कथन सुनते रहे। अंत में उन्होंने कहा, चाचा जी, मैंने जो कुछ किया है खूब सोच विचार कर ही किया है। इस विषय में आप मेरी अपेक्षा अवश्य ही बहुत कम जानते हैं। मैं इस संबंध में आपकी कोई बात नहीं मान सकता। बसंत राय उठकर प्रतापादित्य के समीप आ बैठे और उनका हाथ पकड़कर बोले, बेटा प्रताप, मैंने ऐसा कौन सा अपराध किया कि तू इस बुढ़ापे में मुझे इतना दुख दे रहा है? मैं यह नहीं कहता कि तेरा पालन पोषण करके मैंने कोई बहुत बड़ा उपकार किया और तुझे मेरा ऋणी होना चाहिए। नहीं, तेरा लालन पालन तो मेरा कर्तव्य था और यह करके मैंने भैया के स्नेह ऋण से उऋण होने का ही प्रयत्न किया है। प्राप्य कहकर मैं तुझसे कुछ नहीं मांगता, केवल भीख चाहता हूँ। बेटा प्रताप, क्या वह भी तू मुझे नहीं देगा? बसंत राय के आंसुओं का बांध टूट गया। प्रतापादित्य पाषाण मूर्ति की भांति बैठे रहे। बसंत राय आगे बोले, तो मेरी प्रार्थना नहीं सुनोगे, भिक्षा नहीं दोगे, मेरी बात का उत्तर भी नहीं दोगे प्रताप? वे फिर एक दीर्घ निश्वास लेकर बोले, अच्छी बात है, तो एक बार मुझे उदय से मिल लेने दो। लेकिन प्रतापादित्य ने उनकी यह प्रार्थना भी ठुकरा दी। निराश होकर बसंत राय अंतःपुर में लौट आए। वे अत्यंत क्षुब्ध और दुखी हो रहे थे। उनका मुंह देखकर विभा को अत्यंत कष्ट हुआ। उनका हाथ पकड़कर उसने कहा, दादा साहब, मैं आपके पके बाल चुन दूं? अरे बेटिया, अब वे पके बाल क्या बाकी हैं? जब इतनी उम्र नहीं हुई थी तो वे सब थे, तब तुम्हें उन्हें निकालने को कहा जाता था। अब तो मैं बूढ़ा कंकाल हो गया हूँ, अब मेरे पके बाल रहे ही कहाँ? बसंत राय ने कहा। दादा साहब ने देखा कि विभा का चेहरा लटक गया और उसकी आंखें छलछला उठी हैं। उन्होंने जल्दी से कहा, अरे विभा, ले बिटिया, कुछ एक पके बाल निकाल ही डाल। अब मैं तुम लोगों के लिए पके बाल जुटाने की स्थिति में भी नहीं रहा। इस बढ़ती उम्र के साथ इस सिर पर गंज भी पड़ गई है। कमबख्त अब तो किसी दूसरे सिर की तलाश कर, मैंने तो हथियार डाल दिया। यह कहकर बसंत राय हंसने लगे। इतने में एक दासी ने आकर प्रणाम किया और बोली, रानी माँ आपको प्रणाम निवेदन करना चाहती हैं। बसंत राय उठकर रानी के पास चले गए और विभा कारागार में उदयादित्य के पास चली गई। रानी के प्रणाम करने पर बसंत राय ने आशीर्वाद देते हुए कहा, आयुष्मती हो माँ। चाचा जी, ऐसा आशीर्वाद मत दीजिए, मैं मरना चाहती हूँ और अब सारे झमेले से मुक्त होना चाहती हूँ, रानी ने कहा। बसंत राय व्यग्र होकर बोले, राम राम, ऐसी बात कभी नहीं कहनी चाहिए। और क्या कहूँ काका साहब, हमारे घर की बेटी पर तो शनि की कुदृष्टि पड़ गई है। बसंत राय और अधिक चिंतित हो गए। रानी ने कहा, विभा की ओर तो देखा भी नहीं जाता, खाना भी अच्छा नहीं लगता, वह चुप्पी साधे रहती है, दिन पर दिन कमजोर होती जा रही है। मैं क्या करूं कुछ समझ नहीं पाती। बसंत राय और अधिक उदास हो गए। रानी ने दामाद की चिट्ठी बसंत राय के हाथ में थमाते हुए कहा, ऊपर से यह एक सर्वनाशी चिट्ठी भी आ गई है। बसंत राय अभी चिट्ठी पढ़ ही रहे थे कि रानी रोते रोते कहने लगी, मेरे लिए अब इस जीवन में कौन सा सुख रहा? उदय मेरा बच्चा कुछ नहीं जानता। महाराज, यह ठीक है कि वह राजघराने के लायक नहीं है, लेकिन मैंने उसे अपनी कोख से जन्म दिया है। वह तो हमारी अपनी संतान है। पता नहीं हमारा लाल किस तरह जी रहा है। मुझे एक बार देख तो लेने दीजिए।
आजकल रानी के पास यही एक कहानी है। यह कहानी उनके भीतर कांटे की तरह चुभ गई है। यही कष्ट बार बार लगातार उनके तन और मन को बींधता रहता है। यह पत्र पढ़कर बसंत राय हतप्रभ हो गए। उनके दुख का पार न रहा। वे फिर अपने सिर पर हाथ फेरने लगे। घबराकर रानी से पूछे, यह पत्र किसी को दिखाया तो नहीं? नहीं। महाराज को इस चिट्ठी का पता लग जाए तो वे क्या किसी को ज़िंदा छोड़ेंगे? और क्या विभा भी ज़िंदा बच पाएगी? रानी ने कहा। बसंत राय गंभीरता से बोले अच्छा ही किया। यह पत्र किसी को दिखाना भी मत। अब तुम विभा को शीघ्र उसके ससुराल भेज दो। मान अपमान का जरा भी विचार न करो। मैं भी तो यही चाहती हूँ। मान अपमान का मैं क्या करूँगी? मैं तो बस इतना चाहती हूँ कि किसी तरह मेरी विभा सुखी हो। डर केवल इतना ही है कि कहीं वे लोग इसका निरादर न कर दे। बसंत राय ने कहा, कैसी बात करती हो? विभा का भला कोई निरादर करेगा? ऐसी लक्ष्मी, ऐसे सोने की प्रतिमा है ही कहाँ? रामचंद्र राय ने तो केवल तुम लोगों पर गुस्सा होकर यह पत्र लिख दिया है। विभा के वहाँ पहुँचते ही उनका सारा क्रोध अपने आप शांत हो जाएगा। बसंत राय ने अंत में कहा, महल में तुम यह बात फैला दो कि विभा को बुलाने के लिए चंद्रद्वीप से पत्र आया है। इससे विभा भी वहाँ जाने के लिए अवश्य राज़ी हो जाएगी। संध्या के समय बसंत राय अकेले मकान के बाहर बैठे हैं। इतने में सीताराम ने आकर उन्हें प्रणाम किया। बसंत राय ने उससे पूछा, कहो सीताराम, क्या खबर है? सीताराम ने कहा, सो बाद में बतलाऊँगा, अभी तो आपको मेरे साथ चलना होगा। यह कहकर सीताराम उनके पास आया और चुपके से उनके कान में कुछ कहा, जिसे सुनकर बसंत राय ने चकित होकर पूछा, सच? सीताराम ने कहा, जी हाँ महाराज। बसंत राय कुछ देर तक असमंजस की स्थिति में बैठे रहे, फिर बोले, क्या अभी चलना होगा? जी हाँ महाराज। एक बार विभा से मिल लेने पर नहीं बनेगा? जी नहीं, समय बिल्कुल नहीं है। कहाँ चलना होगा? मेरे संग चलिए, मैं ले चलूँगा। बसंत राय खड़े हो गए और बोले, क्यों एक बार विभा से मिलाऊं तो कैसा रहेगा? सीताराम ने कहा, नहीं महाराज, देर करने से तो सर्वनाश हो जाने की आशंका है। इस पर बसंत राय ने कहा तो अच्छी बात है, चलो, किसी से मिलने की आवश्यकता नहीं। और दोनों चल दिए। कुछ दूर जाने पर उन्होंने कहा, क्या थोड़ी देर और हो जाने से काम नहीं चलेगा? सीताराम ने कहा, नहीं महाराज, जरा सी देर सब किए कराए को चौपट कर देगी।
इस पर जय दुर्गे कहकर बसंत राय महल के बाहर निकल गए। बसंत राय आए हैं, यह बात उदयादित्य को मालूम नहीं। विभा ने उन्हें नहीं बताया। वह जानती है कि दोनों की भेंट किसी तरह भी संभव नहीं तो फिर यह बात बताकर उनके कष्ट को क्यों बढ़ाया जाए? आज संध्या होते ही विभा कारागार से चली गई। उदय अंधकार में अकेले बैठे इसी बात की मीमांसा कर रहे हैं। बहुत गहनता के साथ सोचने पर भी उनको समझ में नहीं आ रहा है कि विभा आज जल्दी क्यों चली गई। उदयादित्य एक दिए के सामने कोई संस्कृत की पोथी पढ़ रहे थे। झरोखे से हवा का झोंका आता है और दिए की लौ कपकपा जाती है। फिर अक्षर ठीक से सूझते नहीं। दिए के ऊपर कीट पतंगे भी आकर मंडराने लगते हैं और कभी-कभी तो उसके बुझने की भी नौबत आ जाती है। इतने में हवा का एक तेज झोंका आया और दिया बुझ ही गया। उदय ने पोथी बंद कर दी और अंधेरे में ही अपनी खाट पर जा लेटे। उनके मन में इस समय कितनी ही भाव तरंगे उठ रही थी। विभा के बारे में वे चिंतित हो उठे। आज विभा कुछ विलंब से आई थी और जल्दी चली गई। उसका चेहरा भी बहुत उतरा हुआ था। इसी कारण उदय इतने परेशान हो उठे थे। इस दुनिया में उनका शायद और कोई भी नहीं। विभा के अलावे वे किसी को दिन भर देख भी तो नहीं पाते। विभा ही उनके लिए उपादान है। विभा की हल्की सी मुस्कान और एक एक शब्द उनके मन में संचित रहता है। जैसे कोई प्यासा जल की एक एक बूंद को गले के नीचे उतार लेना चाहता है, उसी तरह वह विभा के प्रीतिपूर्ण स्नेह को पूरा का पूरा प्राप्त करना चाहते हैं। उसे मन प्राण में संजो लेना चाहते हैं। इसीलिए इस एकांत और अंधकार से पुती काल कोठरी में चुपचाप अकेले लेटे विभा की स्नेहपूर्ण प्रतिमा का अवलोकन कर रहे थे, जो आज म्लान पड़ गई थी। गुप्त अंधकार में बैठे बैठे उदयादित्य को यह ख्याल आया कि कहीं विभा मेरी इस स्थिति के प्रति उदासीन और विरक्त न हो गई हो। इस मनहूस काल कोठरी में रखी एक हताश और विपन्न कैदी की मूरत की सेवा करते करते क्या वह ऊब गई है? क्या वह उन्हें धीरे धीरे अपने सुखों में बाधक और सुखपूर्ण गृहस्थी में चुभ रहे कंटक के रूप में तो नहीं देख रही? आज वह कुछ विलंब से भी आई थी। कल शायद उसे आने में और भी देर हो जाए, दोपहरी बीत जाए, शाम ढल जाए, रात हो जाए, पर फिर भी विभा न आए और हो सकता है कि उसके बाद कभी आए ही नहीं। विभा से जुड़ी उदयादित्य के मन में जितनी ही बातें उभरती थी, उतना ही उनका हृदय हाहाकार कर उठता था। उन्हें अपनी कल्पना की दुनिया उतनी ही सूनी और उदास नजर आती। एक दिन ऐसा भी आएगा कि विभा अपनी पथराई आंखों से उन्हें अपने सुख भरे संसार का कांटा समझेगी। उस असंभव कल्पना की हल्की सी छुअन से भी उनका अंतर व्याकुल हो उठता था।
उदयादित्य के मन में यही होता रहा कि मैं सचमुच बड़ा स्वार्थी हूँ। मैं उसे इतना चाहने लगा हूँ कि मेरा स्नेह उसका सबसे बड़ा दुश्मन बन गया है और यह दुश्मनी तो कोई दुश्मन भी न करेगा। वे बार बार यह संकल्प करते कि अब विभा पर निर्भर नहीं रहेंगे, लेकिन जैसे ही मन में यह सब ठान लेते तभी उनको ऐसा लगने लगता कि उन्होंने विभा को खो दिया है और उनका सारा आत्मबल छिन जाता। वे व्याकुल होकर पछाड़े खाने लगते। उदयादित्य एक मरणासन्न व्यक्ति की तरह विभा की काल्पनिक मूर्ति को बड़ी व्याकुलता से अपनी बाहों में जकड़ कर रख लेना चाहते हैं। उदय अंधकार में अकेले इसी बात की मीमांसा कर रहे हैं। बहुत सोचने पर भी उनकी समझ में कुछ नहीं आ रहा है कि विभा आज इतनी जल्दी क्यों चली गई। तभी सहसा बाहर से आग आग का स्वर सुनाई दिया और चारों ओर कोलाहल मच गया। उदयादित्य की छाती धड़क उठी। उदयादित्य ने यही समझा कि समीप ही कहीं महल के किसी भाग में आग लग गई है। तभी किसी ने जल्दी से कारागार का द्वार खोल दिया। एक आदमी ने धीरे धीरे अंधेरे में अंदर प्रवेश किया। उदयादित्य चौंक उठे और उन्होंने पूछा, कौन है? उस व्यक्ति ने कहा, मैं सीताराम हूँ, आप बाहर चलिए। उदयादित्य ने पूछा, क्यों? युवराज कारागार में आग लग गई है, शीघ्रता के साथ बाहर निकल जाइए। उसने युवराज को अपने साथ चलने को नहीं कहा, बल्कि वह उन्हें जबरदस्ती निकाल कर बाहर ले गया। बहुत दिनों के बाद उदयादित्य एक उन्मुक्त स्थान पर आए। उन्हें अपनी आंखों के सामने खुले आकाश का बहुत बड़ा हिस्सा दिखाई पड़ा। खुली हवा भी जैसे उन्हें अपने विशाल आलिंगन में बांध लेना चाहती थी। उनका वक्ष और भी प्रशस्त हो उठा। उन्हें लगा कि उनकी आंखों पर बंधी काली पट्टी उतार दी गई है और वे अपने चौगिर्द सब कुछ साफ साफ देख पा रहे हैं। उस घनी अंधेरी रात में आकाश में टिमटिमाते अनगिनत तारों के नीचे खुले मैदान में नरम नरम घास पर खड़े होकर उनके मन में अपरिसीम और अनिर्वाचनीय आनंद की लहरें उठने लगी। उस आनंद में थोड़ी देर तक भीगते रहने के बाद उन्होंने गहन गंभीरता के साथ सीताराम से कहा, क्या करूँगा मैं, भला अब जाऊंगा कहाँ? चूंकि वे बहुत दिनों से एक छोटी सी काल कोठरी में बंद थे, चलना फिरना तक बंद था और अचानक इस लंबे चौड़े खुले मैदान में अपने आप को निर्बंध पाकर वे स्वयं अपने आप को असहाय समझ रहे थे। उन्होंने सीताराम से पूछा, क्या करूं, मैं कहाँ जाऊं? आइए, आप मेरे साथ आइए।
इधर आग और भी तेज हो गई थी। आज दोपहर के बाद कई प्रजाजन राज्य में प्रधान कर्मचारियों के पास कोई अनुरोध लेकर आए थे। वे राजप्रसाद के बाहरी प्रांगण में बैठे ही थे कि थोड़ी देर बाद आग लगने का शोर सुनाई पड़ा। कारागार के पास ही प्रहरियों के रहने के लिए झोपड़ियों की एक लंबी सी कतार थी, जहाँ उनके कपड़े लत्ते, बर्तन भांडे और माल असबाब पड़े थे। आग लगने की खबर पाते ही जितने भी प्रहरी भाग सकते थे उधर ही दौड़े दौड़े भागे और जो नहीं जा पाए वह वही हाथ पांव पटकने लगे। उदयादित्य के कारागार के सामने भी दो एक प्रहरी टहला करते थे, लेकिन वहां पर किसी कड़ाई से पहरा देने की कोई ज़रूरत नहीं थी। क्योंकि यह एक दस्तूर था, इसलिए प्रहरी तैनात कर दिए गए थे। इस ढिलाई का एक दूसरा कारण यह भी था कि उदयादित्य अपनी काल कोठरी में इतनी शांति से चुपचाप पड़े रहते थे कि किसी को यह लगता ही नहीं था कि उन जैसा बंदी भी कभी भाग जाएगा या उनकी भागने की इच्छा भी हो सकती है। इसीलिए इस कारागार पर तैनात जो प्रहरी थे वे जी जान से भागे। रात होने को आई थी, लेकिन आग बुझी नहीं। कोई अपना सामान हटा रहा था तो कोई ऊपर से पानी फेंक रहा था। जिनको कुछ करना धरना नहीं था वे इधर उधर दौड़ रहे थे और कोलाहल मचा रहे थे। आग बुझाने के बाद सबसे अधिक वाहवाही भी उन्होंने ही लूटी। उधर आग खूब जोरों के साथ भड़क उठी थी। हो हल्ला मच रहा था कि न जाने कहाँ से अचानक एक औरत वहां से निकल आई और जिसको तिसको जाने क्या क्या कहकर रोकने लगी। लेकिन उस शोरगुल में जब सभी ने उसकी बात नहीं सुनी तो वह बहुत प्रचंड हो उठी। अंत में जो आदमी सामने पड़ गया वह औरत उसी को पकड़कर चिल्ला उठी, नासपीटे, क्या तुम सबों की आंखें फूट गई है? कल महाराज को क्या जवाब दोगे? युवराज भाग गए हैं। कल एक एक को सजा न दिलवाई तो मेरा नाम नहीं। राजकुमार भाग गए तो अच्छा ही हुआ ना, तेरे बाप का क्या जाता है? उस आदमी ने उस औरत की अच्छी तरह धुनाई कर दी। सीताराम युवराज को लेकर नहर के किनारे पहुंचा। वहां एक बजरा घाट से बंधा खड़ा था। युवराज के घाट पर पहुंचते ही एक व्यक्ति शीघ्रतापूर्वक बजरे के अंदर से बाहर निकल आया और बोल उठा, उदय, तुम आ गए? इस स्वर को सुनकर उदयादित्य चौंक पड़े। यह वही चिरपरिचित स्नेहपूर्ण स्वर था जिसे वे बचपन से सुनते आए हैं। अभी वे विस्मित ही खड़े थे कि वसंत राय ने आकर उन्हें अपनी छाती से लगा लिया। उन दोनों की आंखें डबडबा आई। फिर उदयादित्य ने दादा साहब को प्रणाम करके कहा, दादा साहब, आज मैं स्वतंत्र हुआ। आज मैंने आपको प्राप्त किया। मेरे लिए इससे बड़ा सुख और क्या हो सकता है? लेकिन यह किसी को नहीं पता कि यह सुख कितनी देर के लिए है। तभी सीताराम ने आगे बढ़कर हाथ जोड़ते हुए कहा, युवराज बजरे में बैठ जाइए। उदयादित्य ने आश्चर्य से भरे हुए स्वर में कहा, क्या दादा साहब, आप मुझे भगाए लिए जा रहे हैं?
बसंत राय ने उदयादित्य का हाथ पकड़कर कहा, हाँ भैया, मैं तुम्हें चुरा कर लिया जा रहा हूँ। यह पाषाण हृदय वालों का देश है, तुम्हें फूटी आंख भी नहीं देख पाएंगे। तुम ठहरे मृग छौने, व्याघ्रों के इस देश में तुम कैसे रह सकते हो? चलो मेरे साथ, मैं तुम्हें अपने प्राणों में छिपा कर रखूंगा। उदयादित्य ने कुछ देर तक सोचते रहने के बाद कहा, नहीं दादा साहब, मैं भाग नहीं सकता। बसंत राय ने कहा, क्यों बेटा, क्या इस बूढ़े को तुम भूल ही गए? उदयादित्य ने कहा, लौटकर महल में जाता हूँ, पिताजी के पांव पकड़कर प्रार्थना करूंगा, शायद वे रायगढ़ जाने की अनुमति दे दें। बसंत राय विचलित होकर बोल उठे, नहीं भैया, वहां कदापि न जाना, सारा प्रयत्न विफल हो जाएगा। उदयादित्य ने लंबी सांस लेकर निराश स्वर में कहा, तो कारागार में ही लौट जाता हूँ। बसंत राय ने उनका हाथ पकड़कर कहा, जाओ तो सही, मैं भी देखता हूँ कि तुम कैसे जाते हो। उदयादित्य की आंखों में आंसू भर आए और बोले, दादा साहब, मुझ अभागे के लिए आप संकट को क्यों न्योता देते हैं? बसंत राय ने कहा, भैया जरा विभा का भी तो ख्याल करो, तुम्हारे लिए वह कारावासिनी हो उठी है। क्या तू यही चाहता है कि इस छोटी सी उम्र में वह अपने सभी सुखों को तिलांजलि दे दे? उदयादित्य ने शीघ्रतापूर्वक कहा, तो चलिए दादा साहब। लेकिन नाव छूटने के पहले ही उदयादित्य ने तीन पत्र लिखकर सीताराम को देते हुए कहा, इन्हें महल में पहुंचा देना। पहले पत्र में उन्होंने पिता से क्षमा याचना की थी। दूसरे पत्र में माँ को लिखा था, माँ, मैं दादा साहब के साथ जा रहा हूँ, वहां सुख से रहूंगा, तुम किसी प्रकार की चिंता न करना। तीसरे पत्र में विभा को लिखा, चिरायुष्मती विभा, तुम्हें और क्या लिखूं, सदा सुखी रहो। इस जन्म में ही नहीं, अनंत जन्मों में भी पति के घर जाकर समस्त दुख कष्टों को भूल जाओ। सीताराम ने तीनों पत्र महल में भिजवा दिए। सब लोग नाव पर सवार होने जा ही रहे थे कि एक औरत बवंडर की भांति उस ओर आती दिखाई दी। सीताराम घबरा उठा, आ रही है वह डायन। इतने में रुक्मिणी अपने पैशाचिक रौद्र रूप में वहां आ पहुंची। पहले उसने प्रतापादित्य के राजमहल में प्रवेश करने का प्रयत्न किया था, लेकिन प्रहरियों ने उसे मार भगाया तो वो इस ओर निकल आई। उदयादित्य को देखते ही प्रतिहिंसा से भरी हुई बाघिनी की भांति वह उन पर झपटी, लेकिन सीताराम बीच में पड़ गया तो अमानुषिक चित्कार के साथ उसी से लिपट गई। मारे यंत्रणा के सीताराम की चीख निकल आई। एक मल्लाह ने अपना पूरा जोर लगाकर सीताराम को उसके हाथों से छुड़ाया। निष्फल क्रोध से रुक्मिणी का सर्वांग कांप उठा। वह पिशाचिनी की भांति किलकारी मारकर बोली, व्यर्थ हो गया, सब कुछ व्यर्थ हो गया। अब मैं मरूंगी और इस स्त्री हत्या का पाप तुम्हारे सिर होगा।
अपने तीक्ष्ण नखों से अपनी ही छाती छत विछप्त करके बाल खोले हुए वह नहर के वर्षाकालीन जल में कूद पड़ी और पता नहीं किस घाट जाकर लगी। सीताराम के कंधे से खून बह रहा था। उसने चादर पानी में भिंगोकर कंधे से उसे लपेट लिया। आगे बढ़कर देखा तो उदयादित्य लगभग बेसुध से पड़े थे। बसंत राय दिशाहारा की भांति सूनी दृष्टि से देख रहे थे। मल्लाहों ने दोनों को उठाकर नाव में डाला और उसी समय नाव खोल दी। सीताराम ने डर कर कहा, यात्रा के समय यह कैसा अपशकुन? शेष कहानी अगले भाग में। कहानी सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।